दोस्तों, जब एग्जाम होते हैं और एग्जाम से पहले आप तैयारी करते हैं कि भाई कल को एग्जाम जिस चीज़ का है उससे पहले आप तैयारी में लग जाते हैं कि भाई मतलब नई से नई ट्रिक्स निकालते हैं यार, किस तरह से हम इसको टॉपिक्स को याद रख सकते हैं, किस तरह से इस आंसर को हमको याद रख सकते हैं, मतलब इसको पॉइंट बनाते हैं और अलग अलग तरीके ग्रुप डिस्कशन करते हैं ताकि जब हमारा एग्जाम हो उस दौरान हम सही से उसको लिख सके अपनी लैंग्वेज के अंदर। करते हो ना भाई आप ये सब? I hope अगर जो आपने स्टडी करी होगी तो आप इस फेज से गुजरे होंगे। भाई मैं भी गुजरा हूँ। जब मैं फाइनल एग्जाम दे रहा था ट्वेल्थ क्लास के, तो हम एक नई से नई स्ट्रेटेजी बना रहे थे कि भाई यार एग्जाम है, किस तरह से अभी इनको इनको याद रखना है, याद रखने की क्या क्या ट्रिक्स, हम नई से नई ट्रिक्स उसके अंदर लगा रहे थे कि हम ग्रुप डिस्कशन कर रहे थे और मतलब अपनी लैंग्वेज के अंदर नोट्स बना बना के तैयार कर रहे थे। मतलब मैथ का सवाल हम ग्रुप में सॉल्व कर रहे थे क्या, ताकि अगर उससे रिलेटेड कोई भी सवाल आए हम उसको इजिली से सॉल्व कर दें। तो इसी तरह यूट्यूब का है भाई, आपको ये रहता है कि यार इतना हम दस से पांच मिनट कैसे बोल लेंगे यार। तो बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि भाई आप मतलब इसकी स्क्रिप्ट लिखते हो या आप किस तरह से आप मतलब इतना आठ आठ नौ नौ मिनट आप ऐसे ही मतलब नॉन स्टॉप आप यूट्यूब पर बोल लेते हो। तो भाई मैं क्या काम करता हूँ आठ से नौ मिनट बोलने के लिए, अब वो सुन लीजिए। सबसे पहले मैं एक सोर्स ढूंढता हूँ कि अब मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूँ, कहाँ कहाँ से मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन लेनी है ताकि मैं एक सटीक तरीके से मैं ऑडियंस को बता सकूं कि हाँ भाई ये ऐसे नहीं ऐसे है। मैं तीन से चार यूट्यूबर्स को फॉलो करता हूँ। सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूंगा यहाँ पर महात्मा जी टेक्निकल का, जिनका चैनल है वी में क्रिएटर। भाई अल्टीमेट तरह से वहां पर टॉपिक्स मिल जाएंगे, चाहे उनकी कमेंट्स पढ़ लो वहां पर जाकर किसी भी वीडियो की, या आप एक बार वीडियो में जाओगे तो आपको एक हजार टॉपिक्स मिल जाएंगे भाई। उनकी वीडियो को सर्च करोगे तो भाई बहुत सारे आपको इजी टॉपिक्स मिल जाएंगे जिन पर आप वीडियो बना सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा आप सेम वीडियो बनाओ, लेकिन वहां से आप आइडिया ले सकते हो, क्योंकि हर किसी का way of talking, way of presentation different होता है। महात्मा जी टेक्निकल का अलग है, मेरा अलग है, जुन्नू की टेक का अलग है, और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, सबके वे ऑफ टॉकिंग के अलग अलग होते हैं, कौन किस तरह से समझा रहा है सबके वे ऑफ अलग हैं भाई। उसके बाद मैं जुन्नू की टेक को फॉलो करता हूँ, बहुत अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं भाई, बहुत अट्रैक्टिव थंबनेल भी बहुत अच्छा होता है उनका, और थंबनेल से ही समझ में आ जाता है कि भाई अंदर क्या बताने वाले हैं, तो आप वहां से भी आइडियाज ले सकते हो अपनी YouTube वीडियो का। तीसरे यूट्यूबर्स कौन है, उन, जिनका नाम है अक्ष वर्मा। अक्ष वर्मा भी भाई बहुत अच्छी वीडियोस का कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं भाई, मैं कभी-कभी वहां से आइडिया ले लेता हूं। और जैसे वैसा, वैसे तो मैं जब भी वीडियो बनाता हूं, मैं इन सबको जिस भी टॉपिक पर मेरे को वीडियो बनानी होती है तो मैं चार से पांच यूट्यूबर्स की पहले एक बार वीडियो देख लेता हूं, उसी के बाद मैं प्रेजेंट करता हूं। ठीक है, अब उस भाई का जवाब मैं दे देता हूं। अब मैं आपको बता दूं भाई हम आठ से नौ मिनट कैसे बोल पाते हैं, उसका यही कारण है क्योंकि हम चार से पांच यूट्यूबर्स को फॉलो करते हैं। फॉलो करने के बाद जब एक, एक हम लिस्ट बनाते हैं कि हाँ भाई इसने सब सबके ने अलग अलग क्या यूनिक बोला है, सबके नोट्स लिख लोगे भाई इसने अपनी वीडियो के अंदर इसी टॉपिक पे ये यूनिक बोला है, जुन्नू टेक ने इस वीडियो के अंदर इसी टॉपिक पे ये यूनिक बोला है, तो मतलब सबके यूनिक आपको वहां पर नोट्स बना लेने हैं। जब आप नोट्स तैयार करोगे और जब आप कैमरे के सामने आओगे तो भाई आपके नोट्स याद रहेंगे। अगर आप पूरी स्क्रिप्ट को बोलने की कोशिश करोगे तो नहीं बोल पाओगे भाई। तो इसलिए अपने नोट्स बनाओ one two three four five six इस तरह से, मतलब जो आपको प्रेजेंटेशन है भाई बहुत इंप्रूव हो जाएगा, पहले से बहुत बेहतर हो जाएगा। पहले मैं आपको बता दूं मैं क्या करता था, पहले आप मेरी कोई पुरानी वीडियो जा करके देखना, मतलब ऐसे ही कोई भी टॉपिक उठा लेता था और बस बोलना शुरू कर देता भाई, चाहे मतलब कैसा भी है गलत सलत बस बोलना शुरू कर दिया, ठीक है। लेकिन अब जब धीरे धीरे ऑडियंस आनी शुरू हो गई है और पॉजिटिव कमेंट्स आने शुरू हो गए तो भाई डाटा पे प्रॉपर फिर मैं रिसर्च करने लगा। जिस भी टॉपिक पर मैं बात करता हूँ उसमें तीन से चार यूट्यूबर्स को पहले देखता हूँ। या एक चीज और भी है, ये कहीं ना कहीं आपको बात माननी पड़ेगी, जब एक जो क्रिएटर होता है ना भाई, क्रिएटर जब एक टॉपिक फाइंड करना शुरू करता है ना तो वो कहीं से भी टॉपिक फाइंड कर लेता है भाई। मेरा तो यही सीन है। अभी ये वीडियो बना रहा हूँ ना मैं, सत्ते में विजेते मूवी देख रहा था भाई, वहां से मुझे थोड़ी सी हिंट मिली और कुछ मैंने यूट्यूबर्स को सर्च किया, तो मतलब मैं कुछ कुछ कहीं कहीं से भी जो क्रिएटर होता है उसका माइंड हमेशा चलता रहता है, वो कहीं से भी कहीं से भी सीख लेता है कुछ भी चीज। अगर जो उसके अंदर मतलब उसको चाहत होती है कि हाँ भाई मुझे सीखना है कुछ, वो कहीं से भी सीख लेगा। एक बच्चे से सीख लेगा, बूढ़े से सीख लेगा, किसी भी यूट्यूबर से सीख लेगा, अपने फ्रेंड से सीख लेगा, अपने टीचर से सीख लेगा, वहां से वो सीखता ही है। लेकिन जब उसको अंदर सीखने की चाहत होती है भाई, वो कहीं से भी सीख लेता है। क्योंकि अगर आप आज अपने आप को बड़ा मान के चलोगे ना, अरे मेरे को तो सब कुछ आता है, सब कुछ आता है, सब कुछ आता है, तो आपको भाई कुछ नहीं आता दोस्त। जब तक आप अपने आप को छोटा नहीं मानोगे ना कि भाई चलो ये चाहे आपसे मतलब छोटा हो, जब जब आपके अंदर सीखने की चाहत होती है ना, चाहे आपसे छोटा हो इंसान हो, उसको उससे भी आप हेलो हाई करके सीख सकते हो। वहां सीखने से वैल्यू कम नहीं होती दोस्त, सीखने से वैल्यू बढ़ती है। और ठीक है, और अगर आप इस एटीट्यूड में रह जाओगे अरे मैं तो मेरे को तो सब आता है, सब आता है, कुछ नहीं आता भाई, जब एग्जाम में जाओगे ना कुछ नहीं लिख के आओगे वहां पे जाके। भाई एक यूट्यूबर्स का मैं और नाम लेना चाहूंगा जिनका नाम है डिजिटल राज। भाई क्या वे ऑफ प्रेजेंटेशन है उनका यार, ऑलवेज तो स्माइल रहती है उनके फेस पर, बहुत अच्छा लगता है मुझे उनका वे ऑफ प्रेजेंटेशन और उनका समझाने का तरीका मेरे को अल्टीमेट लगता है भाई। उनके टॉपिक्स एकदम क्लियर कट होते हैं कि हाँ भाई क्या बताने वाले हैं, और मुझे बहुत अच्छी लगती है उनका प्रेजेंटेशन, और उनकी मैं हर चीज़ अच्छे से देखता हूँ और नोट्स भी बनाता हूँ और लिखता भी हूँ भाई। तभी जब मैं इन सब यूट्यूबर्स को देखता हूँ उसी के बाद में फिर मैं फ्रंट पे आता हूँ। तो जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो भाई फिर मैं इन सब के टॉपिक्स को जो यूनिक्स होते हैं, कुछ उनके कुछ अपने, भाई फिर मैं एक वीडियो बना डालता हूँ। फिर मुझे ये नहीं पता चलता कि भाई मैं आठ मिनट बोल रहा हूँ या दस मिनट बोल रहा हूँ, फिर मैं बोलना शुरू कर देता हूँ भाई। ठीक है, अगर आपको भी टॉपिक्स नहीं मिल रहे हैं तो भाई इन यूट्यूबर्स को फॉलो कर लेना भाई। वैसे तो हर किसी का अलग अलग होता है, किसी को भाई मुझे ये अच्छे लगते हैं, आपको कोई हो सकता है आपको मनोज के वीडियो अच्छे लग रहे हो, टेक्निकल योगी के वीडियो अच्छे लग रहे हो। भाई मैं इनके वीडियो, मैं इनको बुरा नहीं कह रहा, लेकिन जब मैं इनके चैनल्स पर जाता हूँ ना भाई मुझे अपडेट के अलावा कुछ मिलता नहीं, यूट्यूब के अपडेट्स के अलावा मुझे वहाँ कुछ नजर ही नहीं आता, कुछ टॉपिक्स ही नजर नहीं आते। लेकिन ये तीन से चार ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनको मैं फॉलो करता हूँ, जहां पर मुझे हमेशा कुछ ना कुछ नया टॉपिक्स मिलता है भाई। तो दोस्तों अगर आप भी टॉपिक्स की आपके पास भी कमी हो रही है तो भाई इन यूट्यूबर्स को फॉलो कर लेना, आपके पास टॉपिक्स की कमी नहीं रहेगी।